अंबर।
हम्म।
अंबर, तुम हिंदी के बारे में क्या सोचती हो?
मतलब?
मतलब तुम्हें हिंदी सब्जेक्ट कैसा लगता है?
ठीक लगता है।
नहीं, जैसे अगर हिंदी और इंग्लिश का कंपेयर करना हो तो तुम्हें कौन सा ज़्यादा अच्छा लगता है, हिंदी या इंग्लिश?
इंग्लिश।
इंग्लिश क्यों?
क्योंकि इंग्लिश से हमारी कम्युनिकेशन स्किल्स ज़्यादा बेटर होती हैं। जैसे अगर हम दूसरी कंट्रीज़ में जाएँगे तो इंग्लिश का यूज़ ज़्यादा करेंगे। अब जैसे चाइना में या तो चाइनीज़ बोली जाएगी या फिर इंग्लिश बोली जाएगी।
हम्म।
नेपाल में या तो नेपाली बोली जाएगी या फिर इंग्लिश बोली जाएगी। तो मतलब अगर हम कहीं भी किसी भी देश में जाएँ या फिर किसी ऐसे स्टेट में भी जाएँ जहाँ की भाषा हमें नहीं आती तो हम या तो इंग्लिश का यूज़ करेंगे।
हम्म। हम्म। तो इसलिए तुम्हें लगता है कि इंग्लिश ज़्यादा ज़रूरी है।
इंग्लिश हाँ।
और हिंदी क्यों नहीं?
और हिंदी हिंदी जैसे कॉमनली हर कोई बोलता है। हिंदी थोड़ी डिफ़िकल्ट भी है।
क्यों?
मतलब कुछ कुछ वर्ड्स हैं।
मुझे तो हिंदी ही सरल लगती है, इतना ज़्यादा इजी लगती।
कुछ कुछ वर्ड्स हैं हिंदी में और जैसे अब तो
हम्म। मुझे तो इंग्लिश इतनी हार्ड लगती है, इतनी कठिन लगती है, तुम्हें हिंदी?
इंग्लिश तो अब इजी होने लगी है, हिंदी तो थोड़ी थोड़ी हार्ड हो गई है। जैसे कुछ वर्ड्स हैं हिंदी में जो नहीं बोले जा नहीं बोले जाते हैं जल्दी।
जैसे कोई एक वर्ड बता दो मुझे मुझे तो तुम्हारी इस बात पे ही हँसी आ रही है कि हिंदी कठिन है, मतलब हिंदी हार्ड है। मुझे तो हिंदी से इजी कोई सब्जेक्ट ही नहीं लगता। हम्म,
जैसे कुछ कुछ वर्ड्स हैं।
जैसे जैसे द्रोणाचार्य।
हाँ।
अच्छा, जैसे युधिष्ठिर।
हाँ।
ये सब मतलब तुम्हें कठिन वर्ड लगते हैं।
हम्म।
और इंग्लिश में तो मुझे इतने सारे वर्ड दिखते हैं। मैं तो पहले अ, बहुत सारे वर्ड नहीं बोल पाती थी, अब तो तो भी कोशिश करते करते तुम लोग को देख देख के सीख गई। और बहुत अच्छी, मतलब अब तो ठीक ठाक वो है, नहीं तो हम मुझे तो इंग्लिश ही इतनी कठिन लगती थी।
हाँ। हाँ, इंग्लिश भी थोड़ी कठिन है बट अगर ट्राई करें तो इंग्लिश थोड़ी बोली जा सकती है, हिंदी भी बोली जा सकती है।
अच्छा, नहीं और एक सवाल और, इंग्लिश हमारी मातृभाषा होनी चाहिए या हिंदी हमारी मातृभाषा सही है? मतलब आज के युग में किसकी ज़्यादा प्राथमिकता है आज के जनरेशन में?
आज की जनरेशन की बात की जाए तो इंग्लिश को अब धीरे इंग्लिश को अब मातृभाषा बना देनी चाहिए क्योंकि अब तो हिंदी का बिल्कुल मतलब यूज़ ही बहुत कम हो गया है स्कूल्स में।
ये तो बहुत गलत बात कह दी अम्बा तुमने, ये बहुत गलत बात कह दी। हिंदी हमारी मातृभाषा है और रहेगी। इंग्लिश पढ़ो, पढ़ाई के लिए है। हिंदी, हम हिंदुस्तान में रहते हैं, हमें हिंदी हिंदी हमारी मातृभाषा, हिंदी हमें चाहिए। बताओ, मैं हिंदी से मुझे इतना लगाव है, हिंदी मेरी मातृभाषा है, और आप बोल रही हो कि इंग्लिश मातृभाषा बना दें, ऐसा कदापि नहीं होगा।
अब अब तो जैसे इंग्लिश को ही सब मतलब कई सारे स्कूल में तो कई
हाँ, वो अलग बात है क्योंकि इंग्लिश को एक जब हमारी जनरेशन थी, हम इंग्लि हम हिंदी पढ़ रहे थे, तो क्या हुआ कि इंग्लिश को एक जैसे बोलते हैं ना कि हौवा बना दिया गया कि नहीं नहीं इंग्लिश मतलब हौवा का मतलब बहुत ही उसे प्रायोरिटी दे दी गई, बहुत ही मतलब प्राथमिकता दी गई कि नहीं भई इंग्लिश आना बहुत ज़रूरी है, अगर आपको विदेश में जाना है तो इंग्लिश बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपको किसी भी फ़ील्ड में जॉब करना है तो इंग्लिश बहुत ज़रूरी है। कहीं न कहीं हिंदी को एक अगर मैं किसी से मतलब पर्टिकुलर किसी को नहीं कह रही लेकिन बहुत सारे लोग हिंदी को हीन दृष्टि से देखने लगे कि हिंदी आपको तो बस हिंदी ही आती है, अदर कोई लैंग्वेज ही नहीं आती, इंग्लिश आपको बिल्कुल नहीं आती। अरे भाई, हम जाके अमेरिकन से पूछे कि आपको हिंदी आती है? तो वो वो तो नहीं वो तो नहीं शर्मसार होते हैं। हम क्यों शर्मसार हो जाते हैं हिंदी के नाम पे? और आप लोग, आपकी जनरेशन तो सबसे पहले हिंदी से शर्मसार हो जाती है। तो क्या कहना है आपका हिंदी के प्रति? अब मैंने ये देखा है कि आज की जनरेशन को हिंदी पसंद ही नहीं है, हिंदी बोझ लगता है ना? सही है या गलत? सही है या गलत? जल्दी बोलो। सही है या गलत है?
सही है।
सही है, हिंदी बोझ लगती है, है ना? है ना? है ना? बताओ। चलो ठीक है, चलिए आपकी बात आगे बढ़ाई जाएगी। ओके अंबर।